हम बात करने वाले हैं human digestive system. तो ह्यूमन बींग्स मतलब कि आप में, मुझ में, हमारी सारी ह्यूमन प्रजाति में कैसे हम खाना खाते हैं और इस खाने से न्यूट्रिशन को कैसे डिराइव करते हैं। तो सबसे पहले जो यहाँ पे, अ, शुरुआत करता है digestion का, वो कौन है? हमारा बकल कैविटी, राइट? कि हमारे पास दो सेट्स ऑफ टीथ होती है, एक तो प्राइमरी टीथ और दूसरा सेकेंडरी टीथ। दो सेट वाले, दो दांत वाले एनिमल, सो डाइफोडेंटॉन। जब हम छोटे रहते हैं जुवेनाइल स्टेज में 20 टीथ, अडल्ट हो जाते हैं we have 32 set of teeth. First digestion begin in the mouth. क्यों? क्योंकि ग्लैंड्स है, सलाइवरी ग्लैंड्स, जो कि क्या बना रही है? अमाइलेज बना रही है। तो भैया अमाइलेज का दूसरा नाम भी पता करते चलो, पैटलिन भी बुलाते इसे। क्या बुलाते हैं? पैटलिन भी बुलाते हैं। तो ये भी यहाँ पे मौजूद है, राइट। ये क्या करती है? कार्बोहाइड्रेट का digestion करती है। Now this digestion over here is of two types, mechanical और केमिकल। मैकेनिकल तो यहाँ पे जो चर्न कर रहा है इसका मसल्स वो, और केमिकल ब्रेकडाउन किस वजह से कि यहाँ पे प्रोड्यूस होता है पेप्सिन। काइम क्या करेगा? काइम मतलब क्या? Partially digested food in the stomach, वो एंटर कर जाता है अपने C shape structure of the first part of your small intestine, जिसे हम कहते हैं डिओडनम। अब यहाँ पे जो बाइल आ रहा है, कहाँ से आ रहा है? गॉल ब्लैडर से आ रहा है, राइट। कहाँ से आ रहा है? गॉल ब्लैडर से आ रहा है। गॉल ब्लैडर में बाइल जूस कहाँ से आ रहा है? लीवर से आ रहा है, राइट। लीवर का असिस्टेंट कौन? गॉल ब्लैडर। गॉल ब्लैडर में स्टोर किया, फिर इसे भेज दिया गया हमारे small intestine में। ये पानी के मॉलिक्यूल्स के साथ इधर उधर मिक्स हो जाता है। यहाँ पे कोई भी केमिकल ब्रेकडाउन नहीं है, ये ध्यान रखें। This is merely a physical breakdown. एक फिजिकल ब्रेकडाउन कर रहा है फैट का, राइट। कौन कर रहा है? बाइल सॉल्ट कर रहा है। बहुत इंपॉर्टेंट है, CBSE का पीवाईक्यू है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है भैया, याद कर लेना, मार्क कर लो बुक में अपने। Hello guys, a very warm welcome to one and all to the session जहां पे हम बात करने वाले हैं human digestive system की। जी हाँ, तो अभी तक हमने life processes का चैप्टर शुरू कर दिया है, है ना, और हमने ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन को देख लिया था। फिर हमने ये भी समझा था कि मोड ऑफ न्यूट्रिशन कौन सी कौन सी है, है कि नहीं। तो इस वाले सेशन में फटाफट without any further ado we are going to talk about the nutrition in human beings. तो ह्यूमन बींग्स मतलब कि आप में, मुझ में, हमारी सारी ह्यूमन प्रजाति में कैसे हम खाना खाते हैं और इस खाने से न्यूट्रिशन को कैसे डिराइव करते हैं। तो आप सब जानते हो कि हमारा जो मोड ऑफ न्यूट्रिशन है वो हेटेरोट्रॉपिक है, और हेटेरोट्रॉपिक में कौन सा टाइप है?
होलोजोइक है, राइट। तो हम क्या कहते हैं कि पूरा का पूरा फूड जो है वो मुंह में ले सकते हैं, पूरा निवाला हम खा सकते हैं, बाहर डाइजेस्ट करने की जरूरत नहीं है। एप्पल तोड़ा खाया, right. So human is showing holozoic mode of nutrition. कैसा? होलोजोइक। लास्ट क्लास में बात कर चुके हैं, हॉलो मतलब कि कंप्लीट, एनिमल मतलब कि हम पूरा का पूरा एनिमल खा सकते हैं? अरे नहीं, हम पूरा का पूरा खाना मतलब होल फूड को इंजेस्ट कर सकते हैं, राइट। फिर अब जब हमने फूड का बोलस ले लिया है, निवाला ले ही लिया है, अब क्या होगा? We have the buccal cavity, right? We have the buccal cavity जहां से हमारा digestion स्टार्ट हो जाता है, एंड this alimentary canal जो है अपना, जहां पे पूरा digestive system जुड़ा हुआ है, वो एनस में जाके खत्म होता है, राइट। तो एलिमेंट्री कैनाल कौन सा है? The tube starts from the mouth and ends in the anus. तो जहां से फूड वेस्ट निकल जाता है वहां तक ये अपना पूरा एलिमेंट्री कैनाल है। एलिमेंट्री कैनाल के साथ एसेसरी organs भी है। ये ऐसे organs है जो digestive juices को सिक्रीट करते हैं और digestion करने में हमारी मदद करते हैं। तो इन्हें हम कहते हैं डाइजेस्टिव ग्लैंड्स, राइट। इन्हें हम क्या कहते हैं? डाइजेस्टिव ग्लैंड। जैसे कि आपका लीवर हो गया, आपका पैनक्रिया हो गया, आपकी सलाइवरी ग्लैंड्स हो गई, राइट। फिर जो हमारी गैस्ट्रिक ग्लैंड्स होती है वो भी इनमें शामिल है। तो alimentary canal plus the digestive glands मिला के हमारा human digestive system जो है वो बनता है। तो सबसे पहले जो यहाँ पे शुरुआत करता है digestion का वो कौन है? हमारा बकल कैविटी, राइट। बचपन में दांत गिरे होंगे आपके तो आपने मुंह खोल के आईने के सामने जरूर देखा होगा। तो बचपन में दांत हमारे गिरते हैं, राइट। ये क्या सारे एनिमल्स, पूरे एनिमल किंगडम में ऐसा ही होता है? नहीं, ऐसा नहीं होता है। तो यहाँ पे हम जो स्पेसिफिकली जो प्राइमेट्स होते हैं ना, वो डाइफोडेंट्स होते हैं। मतलब कि हमारे पास दो सेट्स ऑफ टीथ होती है, एक तो प्राइमरी टीथ और दूसरा सेकेंडरी टीथ। प्राइमरी टीथ में होता ये है कि ये हमारे दूध के दांत कहलाते हैं, milk teeth, right. And this milk teeth are like 20 in number. कितने? 20 इन नंबर। अभी अब बोलते हैं 32 ही गिरा दूंगा, right. So this are 32 in number, but this is 32, so 32 in number. Now here, uh, because we have two sets, we are said to be diphyodontan, right? दो सेट वाले, दो दांत वाले एनिमल, सो डाइफोडेंटॉन। जब हम छोटे रहते हैं जुवेनाइल स्टेज में 20 टीथ, अडल्ट हो जाते हैं we have 32 set of teeth, right. तो अब इसमें क्वेश्चन कहाँ से आता है वो भी देखते चलेंगे। तो क्वेश्चन यहाँ से आता है कि भैया यहाँ पे मिसिंग है क्या, What is that is missing over here? So what is missing? यहाँ पे जो है ना बच्चा देखो, अब इंसिसर्स तो है ही है, राइट, कैनाइंस भी है ही है, है ही है। जो मिसिंग है वो होते हैं प्रीमोलार और विजडम मोलार, राइट। क्या मिसिंग होते हैं? प्रीमोलार्स और विजडम मोलार्स, जिसकी वजह से हमारे बचपन में हमारे पास होते हैं 20 दांत, फिर आ जाते हैं 32 दांत, राइट। तो अब ये तो बात हुई नंबर की। <clears throat> इसके अलावा इनका अरेंजमेंट कैसा है? ये सॉकेट्स के अंदर फिटेड है, राइट। हमारी जॉ है, जबड़ा, जिसके अंदर this are fitted and because of which this are called as thecodonton, right. तो ये क्या कहलाते हैं? सॉकेट में जो दांत होते हैं उसे हम कहते हैं थेकोडोंटॉन, राइट। तो चलो एक होमवर्क देती हूँ छोटा सा कि क्या, कि क्या सारे एनिमल्स थेकोडोंटॉन नहीं होते? अगर नहीं होते तो कौन से दूसरे टाइप्स है डेंटेशन के जहां पे सॉकेट्स नहीं मौजूद होते? तो अभी चैट बॉक्स में आंसर कीजिए, राइट, कि बाकी डेंटेशंस किस टाइप की होती है, जहां पे थेकोडेंटॉन नहीं वहां पे मौजूद क्या होता है। हिंट दे देती हूँ, सांप के बारे में पढ़ लेना, ठीक है। तो ये तो हुई हमारी दांतों की बात। <clears throat> अब इस दांतों में बीच में मौजूद होती है आपकी टंग, जबान, राइट। तो ये भी यहाँ पे मौजूद है, इसके अलावा सलाइवरी ग्लैंड्स भी है। तो इन सबको मिला के, मतलब हमारी सलाइवरी ग्लैंड्स, हमारे दांतों को मिला के, हमारी टंग को मिला के, इसको हम क्या कहते हैं? बकल कैविटी कहते हैं। बकल कैविटी में हम क्या करते हैं, हम फूड का निवाला लेते हैं। बंदा पिज्जा खा रहा है यहाँ पे, हालांकि पिज्जा खाना बहुत ही बुरी बात है, लेकिन फिर भी ये पिज्जा खा रहा है। अब ये पिज्जे को चबा रहा है। अब ये चबाने से होता क्या है इसमें, अब पिज्जा है मतलब कि आटा है नीचे, राइट, तो वो कार्ब्स है। अब ये कार्ब्स है, आटा मैदा भी हो सकता है, एक ही बात, फ्लोर, राइट। सो वो जो है वो कार्ब्स है, और कार्ब्स अब यहाँ पे डाइजेस्ट होना शुरू हो जाते हैं। First digestion begin in the mouth. क्यों? क्योंकि ग्लैंड्स है, सलाइवरी ग्लैंड्स, जो कि क्या बना रही है, अमाइलेज बना रही है। तो भैया अमाइलेज का दूसरा नाम भी पता करते चलो, पैटलिन भी बुलाते इसे। क्या बुलाते हैं? पैटलिन भी बुलाते हैं। तो ये भी यहाँ पे मौजूद है, राइट। ये क्या करती है? कार्बोहाइड्रेट का digestion करती है। और हमारी जबान क्या करती है? सलाइवा को फूड के साथ मिक्स करने का काम करती है, जिसकी वजह से एक निवाला सा बन जाता है, जिसे हम क्या कहते हैं? Bolus, right. This bolus then it is swallowed. Yes, and swallow food pipe से पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट एसोफेगस से होते हुए वो कहाँ पे जाएगा? In your stomach. A stomach, now you can see, is a J-shaped pouch, and you can see a very prominent muscular movement happening over there, isn't it? Why is that happening? That is basically churning your food.
Further, now this digestion over here is of two types, mechanical और chemical. Mechanical तो यहाँ पे जो चर्न कर रहा है इसका मसल्स वो, और केमिकल ब्रेकडाउन किस वजह से कि यहाँ पे प्रोड्यूस होता है पेप्सिन, राइट। पेप्सिन का जो है वो तोड़ने के काम करता है। तो यहाँ पे एसिड को भी मिक्स किया जाता है, HCl यहाँ पे मिक्स होता है, लास्ट क्लास में हम पढ़ चुके हैं, राइट। अब आती है बारी, यहाँ पे काइम बनेगा। काइम क्या करेगा? काइम मतलब क्या? Partially digested food in the stomach, वो एंटर कर जाता है अपने C shape structure of the first part of your small intestine, जिसे हम कहते हैं डिओडनम। क्या कहते हैं? डिओडनम। अब small intestine is the last site of digestion. इसके बाद digestion बंद। यहाँ पे जितना digestion होना है सारा digestion हो जाएगा, और सारे टाइप का अगर digestion हमें करना है तो उस इतने टाइप के मटेरियल्स भी यहाँ पे होने चाहिए। तो आपके जितने भी डाइजेस्टिव ग्लैंड्स हैं, जैसे कि आपका यहाँ पे मौजूद हुआ लीवर, पैनक्रियाज, वो सारी यहाँ पे सिक्रीशन करना चालू कर देते हैं, राइट। तो अब ये जो है स्मॉल intestine के तीन पार्ट, पहला डिजिनम, फिर जिजिनम और फिर इलियम। डिजिनम सबसे छोटा, जिजिनम कम और इलियम सबसे लंबा पार्ट होता है। अब small intestine जो है वो काफी काफी लंबा होता है, हालाँकि इसका डायामीटर छोटा होता है इसलिए इसको हम small intestine कहते हैं, लेकिन लंबाई के मामले में ये बहुत लंबा हो सकता है। ये लगभग साढ़े पाँच, अ, you know metre तक, मतलब five point five to five point five, अ, लंबा हो सकता है ऑन एन एवरेज की बात की जाए तो, राइट। तो ये जो small intestine है ये हमारी थर्ड साइट ऑफ digestion है। कितनी थर्ड साइट, कितनी, क्यों, क्यों? फर्स्ट माउथ, दूसरा स्टमक और फिर यहाँ पे चालू हो गया वो है थर्ड एंड लास्ट। यहाँ पे तीन टाइप के जूसेस भी आते हैं, कौन से? बाइल जूस, पैनक्रियाटिक और, और इंटेस्टाइनल जूस। इसके खुद के भी कुछ जूसेस हैं, राइट। <clears throat> अब यहाँ पे जो बाइल आ रहा है कहाँ से आ रहा है? गॉल ब्लैडर से आ रहा है, राइट। कहाँ से आ रहा है? गॉल ब्लैडर से आ रहा है। गॉल ब्लैडर में बाइल जूस कहाँ से आ रहा है? लीवर से आ रहा है, राइट। लीवर का असिस्टेंट कौन? गॉल ब्लैडर। गॉल ब्लैडर में स्टोर किया, फिर इसे भेज दिया गया हमारे small intestine में। किससे, कैसे? ऐसे कि यहाँ पे होता है हेपेटिक डक्ट, राइट। अब ये जो हेपेटिक डक्ट, हिपा मतलब कि लीवर, हेपेटिक डक्ट जो है वो बाइल जूस को लेते हुए जब आगे बढ़ती है ना, तो ये पैनक्रिया क्या बोलता है, अच्छा मेरे को भी साथ में ले चलो, मेरे को भी साथ में ले चलो करके अब ये क्या बन जाती है, hepato pancreatic common duct. What it is called as? It's called as hepato pancreatic common duct. मतलब कि दोनों ही चीजें अब यहाँ पे एक साथ यहाँ पे सिक्रीशन करना चालू कर देगी, राइट। अब यहाँ पे क्या प्रोड्यूस हो रहा है लीवर में? बाइल।
बाइल क्या है? Bile is an alkaline medium, right. ये एक ऐसा है मीडियम है, जूस है जो कि अल्कलाइन है। अल्कलाइन है मतलब कि बेसिक है, राइट। ऐसा है कि वो बेसिक है और इसका कलर भी थोड़ा सा येलोइश ग्रीन ही होता है, ग्रीनिश येलोइश कलर का होता है। वाटरी फ्लूइड है जो कि अल्कलाइन है, बेसिक है। क्यों भैया यहाँ पे ये बेसिक क्यों है? बहुत इंपॉर्टेंट चीज, क्योंकि जो पेट में अपनी एसिडिटी है HCl की वजह से पीएच 2 हो रखा है, विच इज एक्सट्रीमली एसिडिक। वहां पे फूड गिरा है ना, हमने जो खाया वो अब digestion हो रहा है उस एसिडिक कंडीशन में, ये सब कुछ चल रहा है। पार्शियली डाइजेस्टेड फूड मतलब आधा अधूरा डाइजेस्टेड फूड जिसे हम काइम कहते हैं, अब वो तो फुल्ली एसिडिक होगा और वो आ जाता है small intestine में। अब small intestine में अगर इस प्रकार का एसिडिक फूड आ जाए तो वहां पे आग लग जाएगी। अब ये ना हो देने के लिए बाइल हमारी मदद करता है। बाइल क्या करता है? उस एसिडिक मीडियम को ठंडा रखता है, न्यूट्रलाइज कर देता है, क्योंकि ये तो खुद बेसिक हुआ। अब ये येलोइश ग्रीनिश कलर किस वजह से है? यहाँ पे पिगमेंट्स है बिलिरुडिन एंड बिलिरुबिन, जो कि येलोइश कलर की पिगमेंट होती है। हालांकि मैं आपको बता दूं ये जो बिलिरुडिन और बिलिरुबिन है ये रिसाइकल्ड मटेरियल है। जी हाँ दोस्तों, ये रिसाइकल्ड होती है। कहाँ से आती है? एनी गेसेस कहाँ से आती है? ये हमारी मरी हुई आरबीसी से आती है। जी हाँ, डेड आरबीसी सेल्स जो कि 120 दिन के बाद ऐसे भी डेड हो जाती है, स्प्लीन में वो बस जाती है, ग्रेवयार्ड उसे कहलाते हैं हम आरबीसी का स्प्लीन को। फिर वहां पे आरबीसी में होती क्या है? वहां पे हीमोग्लोबिन नाम का प्रोटीन होता है, राइट, जो कि उसको रेड कलर पिगमेंट देता है। अब उसी को ये लीवर जो है लेके रिसाइकल करता है और बिलिरुडिन और बिलिरुबिन बनाता है, राइट। और इस वजह से मैंने आपको कहा कि ये तो रिसाइकल प्रोडक्ट है। कहाँ से आया? हीमोग्लोबिन से आया है। हीमोग्लोबिन कहाँ से लाया गया? जो आरबीसी सेल्स मर चुकी है। बड़ा ही शातिर होता है हमारा शरीर, देखो क्या कहाँ से क्या क्या जुगाड़ कर लाता है, राइट। अब इसके अलावा इसमें कोलेस्ट्रॉल और वाटर भी होता है, राइट। अब मैंने कहा कि कहाँ पे सिक्रेट होता है, ये तो डिओडेनम में इसको छोड़ा जाता है। अब यहाँ पे करता क्या है, एक तो आप समझ चुके हो कि ये जो है एसिडिटी को कंट्रोल कर लेता है पेट में जो बन गई है, राइट। तो ये अल्कलाइन मीडियम बनाता है ताकि जो अपने इंटेस्टाइनल जूसेस है वो एक्टिव रह पाए, राइट। वरना एसिडिटी के वजह से वो वहां पे इनएक्टिव हो जाएंगे वो वाले प्रोटीन्स। अब ये फैट इमल्सिफिकेशन भी करता है। इमल्सिफिकेशन मतलब क्या? मिक्स, मिक्सिंग, राइट? तो जैसे हम अगर लिपिड मतलब कि तेल ले लो, तेल एक शीशी में ले लो और पानी, तो क्या होगा? ऑयल जो है, तेल जो है, it would be on the top and water would be on the bottom. वो दोनों मिसिबल नहीं रहते हैं। और ऐसा ही कुछ होता है जब हम फैट खाते हैं और बाकी हमारे शरीर में जो है वो पानी है, राइट, जो पेट में है सारा वाटर बेस्ड है चीजें। तो अब ये मिक्स कैसे हो और डाइजेस्ट कैसे हो? आपके खून में ये जाएगा भी नहीं, तो इसको एक्चुअली डाइजेस्ट भी लिम्फ के थ्रू किया जाता है, ठीक है। सो uh, अब यहाँ पे जो फैट है उसको तोड़ना पड़ेगा, राइट। तो अब इमल्सिफिकेशन मतलब क्या? ये जो बाइल है ये एक सॉल्ट है और ये क्या करता है, ये बड़े बड़े फैट मॉलिक्यूल को छोटा छोटा तोड़ देता है, राइट। बड़ा बड़ा अगर फैट मॉलिक्यूल है तो इसे छोटा छोटा तोड़ दिया, अब क्या होगा, ये पानी के मॉलिक्यूल्स के साथ इधर उधर मिक्स हो जाता है। यहाँ पे कोई भी केमिकल ब्रेकडाउन नहीं है, ये ध्यान रखें। This is merely a physical breakdown. एक फिजिकल ब्रेकडाउन कर रहा है फैट का, राइट। कौन कर रहा है? बाइल सॉल्ट कर रहा है। बहुत इंपॉर्टेंट है, सीबीएसई का पीवाईक्यू है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है भैया, याद कर लेना, मार्क कर लो बुक में अपने, ठीक है। तो इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट कौन करता है? बाइल करता है। दूसरा काम अल्कलाइन मीडियम, जो एसिडिटिक, एसिडिक मटेरियल जो स्टमक से आ रहा है उसको न्यूट्रलाइज करने का काम भी कौन करता है? बाइल करता है, राइट। तो बाइल बिल्कुल विम बार की तरह काम करता है, जो चिकनाई हटाता है हमारे बर्तनों से और ये हमारे पेट में से, ठीक है। तो अब बाकी के जूसेस की बात करते हैं, जैसे कि पैनक्रियाटिक जूसेस। तो पैनक्रियाटिक जूसेस में कौन कौन है? अमाइलोप्सिन है, ट्रिप्सिन है और सेप्सिन है। तो ये जो अमाइलोप्सिन है ये वही है अपना अमाइलेज, लेकिन वो था सलाइवरी अमाइलेज, ये है पैनक्रियाटिक अमाइलेज। पैनक्रियाटिक अमाइलेज क्या करेगा, फिर से जो बचा हुआ कार्बोहाइड्रेट है, तो लगभग तीस परसेंट का जो कार्बोहाइड्रेट है वो माउथ में डाइजेस्ट हो जाता है। अब जो बचा हुआ आ रहा है, राइट, अप्रोक्सीमेटली सेवेंटी परसेंट जो भी आ रहा है वो अमाइलोप्सिन उस पर काम करेगा और उसको डिग्रेड कर देगा सिंपलर कार्ब्स में, जैसे कि यहाँ पे माल्टोज बना देता है। अब प्रोटीन्स और पॉलीपेप्टाइड्स के लिए कौन है? ट्रिप्सिन है, जो अब प्रोटीन बने किससे होते हैं? अमीनो एसिड से। तो अब यहाँ पे अमीनो एसिड्स भी बना देगा। फिर है ट्रिप्सिनोजीन। अब ट्रिप्सिनोजीन क्या करता है? ये बेसिकली ट्रिप्सिन का प्रीकर्सर है। यहाँ पे हमने देखा ना कि ट्रिप्सिन का काम क्या है, तो क्या ट्रिप्सिन ऐसे एक्टिव फॉर्म में घूमता रहेगा इधर उधर? नहीं, ये इनएक्टिव फॉर्म में प्रोड्यूस किया जाता है ट्रिप्सिनोजीन में, ताकि जब जरूरत हो, जैसी जरूरत हो वैसे वैसे इसको एक्टिवेट किया जाए। फिर आता है एंटेरोकाइनेज यहाँ से, ठीक है। और एंटेरोकाइनेज अब क्या करता है, अब इसको एक्टिव कर देता है ट्रिप्सिन में, राइट। तो ट्रिप्सिनोजीन को एक्टिव फॉर्म में लाने के लिए कौन चाहिए? एंटेरोकाइनेस चाहिए। अब मैंने और एक बात बताई थी आपको, अमाइलोप्सिन, ट्रिप्सिन और सेप्सिन। सेप्सिन क्या है ना, सेप्सिन बेसिकली फैट डिग्रेडिंग है। अब यहाँ पे केमिकल ब्रेकडाउन होगा। अब यहाँ पे जब ये टूटता है तो ग्लिसरॉल और फैटी एसिड्स बनते हैं। क्या बनते हैं? ग्लिसरॉल और फैटी एसिड बनते हैं। लेकिन क्या ये डायरेक्ट तोड़ सकता है? नहीं, इसको छोटे छोटे मॉलिक्यूल लगेंगे ताकि सरफेस एरिया उनका बढ़ जाए और उसको काम करने के लिए ज्यादा जगह मिल जाए। तो emulsified fat will do that job. Emulsification bile की वजह से हो रहा था, ठीक। तो अब इंटेस्टाइनल जूसेस जो है वो कैसे काम करते हैं? जैसे कि अपना पेप्स, पेप्टाइडेज है, राइट। ये आ, कैसे टूटेगा? पेप्टाइड्स कैसे टूटेगा? पेप्टाइड्स जो है वो long chains of amino acids ही होती है। तो एप्सरीन ये दूसरे कुछ और जूसेस है जो कि हमारी पेट में मौजूद हो, मतलब हमारी इंटेस्टाइन में मौजूद होते हैं। माल्टोज के लिए माल्टेज है जो ग्लूकोज को इसको फाइनल इसका ग्लूकोज बना देगा। लैक्टोज, लैक्टोज मिल्क शुगर होती है, मिल्क कार्बोहाइड्रेट है, राइट। तो दही, दूध, पनीर, आइसक्रीम जो भी चीज खाओ वहां से लैक्टोज जाएगा, तो लैक्टेज प्रोड्यूस किया जाता है। लैक्टेज लैक्टोज को तोड़ के ग्लूकोज और गैलेक्टोज बनाता है। वैसे अगेन जैसे सेप्सिन बताया था मैंने, वैसे लाइपेज एक है जो फैटी एसिड और ग्लिसरॉल मतलब फैट्स पे काम करने वाला लाइपेज है। तो अभी क्या देखा हमने? लाइपेज देखा, लैक्टेज देखा, फिर माल्टेज, एप्सरिन, सेप्सिन, एंटेरोकाइनेज, राइट, ये सारे भी देखे और अमाइलोप्सिन भी देखा। ट्रिप्सिन तो आपको पता ही है, राइट। अब ये सारा टूटने के बाद होता क्या है? हमने digestion कर दिया, उसको फाइनली ब्रोक डाउन कर दिया। जैसे प्रोटीन थे तो अमाइनो एसिड्स बन गए, फैट्स थे तो फैटी एसिड्स और ग्लिसरॉल बन गए, और क्या कार्ब्स थे वो ग्लूकोज बन गया, राइट। अब क्या, अब ये कि ये जो सारी चीजें हैं इसे एब्जॉर्ब करनी पड़ेगी। तो कहाँ पे Absorption होता है? हमारा मेजर Absorption small intestine में होता है। स्मॉल intestine में मौजूद क्या होती है? स्मॉल intestine में इस प्रकार की विलाइज मौजूद होती है। तो ये हमारा स्मॉल intestine रहा। स्मॉल intestine का अंदरूनी पार्ट अगर आप देखें तो यहाँ पे फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस है, इसे हम कहते हैं विलाइज। विलाइज के ऊपर माइक्रोविलाइज भी रहते हैं, मतलब कि they also have even more fine finger like projection. What does this do? This actually helps in increasing of increasing of surface area, जिसकी वजह से अब Absorption अच्छे से हो पा रहा है, राइट। Absorption अच्छे से हो पा रहा है तो जो भी ग्लूकोज यहाँ पे मौजूद था उसको एब्जॉर्ब करके ब्लड में भेजा जाएगा, अमीनो एसिड्स को भेजा जाएगा, फैटी एसिड्स और ग्लिसरॉल को कहाँ भेजा जाएगा? ब्लड में? नहीं, वहां पे एक खास तरह की, खास तरह की, अ, वेसल मौजूद होती है जिसे हम कहते हैं लैक्टेल, जिसे हम कहते हैं लैक्टेल। तो लैक्टेल जो है वो लिम्फेटिक होती है, लिम्फेटिक वेसल होती है, मतलब कि जहाँ पे लिम्फ दौड़ता है। तो फैट का जो Absorption है वो हम लिम्फ में करते हैं, ना कि ब्लड में डायरेक्टली, ठीक है। <clears throat> तो विलाइज क्या करती है? सरफेस एरिया को इंक्रीज करती है। पीवाईक्यू प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है ये, ठीक है। और फिर अब सारे nutrients जैसे ग्लूकोज, अमीनो एसिड्स, वो सारे ब्लड में कैरी किए जाएंगे। अब यहाँ पे फैटी एसिड लिखा नहीं है, क्यों नहीं लिखा है? क्योंकि वो कहाँ जाता है? लिम्फ में जाता है। कैसे जाता है? ये जो लैक्टेल है उसकी मदद से जाता है। तो ये हाईली वस्कुलराइज्ड टिश्यू होता है, मतलब कि बहुत सारी ब्लड की जो वेसल्स है वो वहां पे आती है ताकि Absorption कर पाए अच्छी से। अब लार्ज intestine में क्या होता है? लार्ज intestine के पार्ट्स आप जानते हो, अ, कोलन होता है, सिग्मोइडल कॉइल और रेक्टम। अब ये जो कोलन है इसके तीन पार्ट्स होते हैं। कैसे भैया? जो ऊपर की ओर दौड़ता है वो असेंडिंग, ट्रांसवर्स और नीचे की ओर दौड़ता है वो डिसेंडिंग। फिर एक सिग्मोइडल कॉइल आ जा, कोलन आ जाता है क्योंकि उसका शेप सिग्मा जैसा रहता है। और फिर रेक्टम जो कि टेम्पररी स्टोर करता है आपकी वेस्ट फूड को, और एनस जो कि आप बाहर निकाल देते हो रेट अनडाइजेस्टेड फूड को, वो चीज। अब यहाँ पे लार्ज intestine में विलाइज एंड माइक्रोविलाइज लगभग एब्सेंट होती है बेटा जी, ठीक है। यहाँ पे कोई बहुत ऐसी प्रोमिनेंट नहीं प्रेजेंट होती है क्योंकि यहाँ पे जो Absorption है वो सिर्फ वाटर और वाटर में डिसॉल्व रहने वाले मिनरल्स का होता है, बस। वाटर और वाटर में डिसॉल्व मिनरल्स का होता है बस। अनडाइजेस्टेड फूड को हम बाहर निकाल फेंक देते हैं। तो this is a question for you. Answer me in the chat box quickly. In which of the following group of organism food material is broken outside the body and absorbed? कहाँ पे होता है ऐसा काम? Mushroom, green pea, green plants और अमीबा, ईस्ट, मशरूम और ब्रेड मोल, पैरामेशियम, अमीबा और कस्क्यूटा, कस्क्यूटा, लाइस और टेपवर्म। तो जहां तक मैं समझू कि कस्क्यूटा, लाइस और टेपवर्म सही आंसर नहीं है। रेट क्यों नहीं है? ये तो पैरासाइट है, तो डायरेक्ट खून चूसने वाले लोग हैं। फिर पैरामेशियम, अमीबा और कस्क्यूटा, फिर ये तो मिक्स हो गया, राइट, तो पैरासाइट भी हो गया और वो भी हो गया। ये जो है ये सारे के सारे फंगाई है, है ना। और फंगाई जो है वो क्या करते हैं, वो सैप्रोफाइटिक होते हैं, digestion बाहर करते हैं फिर एब्जॉर्ब करते हैं। तो that is the correct answer. Next question, in which, क्या आपका सही था आंसर? सही था तो give a clap for yourself, right? In which of the following group of organism food material is broken outside the body and then absorbed? Again वही क्वेश्चन था, तो I hope you have answered it correctly.
Right? So that's all for today. That's all for today. Meet you in the next session. Don't forget to like, share and subscribe. और हाँ, नीचे गए दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक होगी जो फॉर्म आप भेज भर के हमें भेज दो। Right? See you soon in the next session. Till then, keep learning, be curious.